पर क्या रखनी चाहिए आपको स्ट्रैटेजी और बाजार के लिए अहम संकेत समझते हैं अनिल जी से।
सोमवार को जब हम ट्रेडिंग के लिए लौटेंगे तो हमारे पास संकेत होंगे अमेरिका से और वो होने चाहिए कमजोरी के। कम से कम डाउ फ्यूचर्स साढ़े तीन बजे बाजार के बंद होते वक्त तो यही दिखा रहे थे, जबकि वो डाउन थे पौने तीन सौ पॉइंट और डेढ़ सौ पॉइंट का नुकसान नैस्डैक फ्यूचर्स में था। उस लिहाज से तो अमेरिका में फिर से कमजोरी की आशंका है ही। वैसे तो अमेरिकी बाजार काफ़ी ओवरसोल्ड है, अब देखते हैं कितना और गिरते हैं। सोमवार सुबह डाउ फ्यूचर्स पर नजर रहेगी। इसके अलावा नजर रहेगी अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में कच्चे तेल पर नब्बे डॉलर के नीचे आ जाए तो कहने ही क्या, और साथ ही साथ बॉन्ड इंडेक्स और साथ ही साथ डॉलर इंडेक्स और बॉन्ड यील्ड, इन दोनों पर भी हम नज़र रखेंगे। हालांकि बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बड़ा ट्रिगर वो भी बन सकते हैं। अब आइए हमारे अपने ट्रिगर्स पर। पहली सबसे बड़ी चीज़ जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है एफ I के डेटा कितने बड़े आते हैं। बिकवाली के आएंगे ये तो दिख ही रहा है, लेकिन कितने बड़े ये देखना इंटरेस्टिंग होगा। और दूसरी बात यह कि बाजार सत्रह हज़ार पाँच सौ को सोमवार को होल्ड कर पाते हैं, यानी उसके नीचे ट्रेड करने पर रास्ता थोड़ा और नीचे की तरफ खुल जाता है सत्रह हज़ार दो सौ तीन सौ की रेंज में, तो फिर थोड़ी रिस्क खुलती है। अब जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट होंगे बाजार के लिए सोमवार को और अगले हफ्ते, वो सत्रह हज़ार दो सौ से तीन सौ की रेंज में आएंगे और ऊपरी स्तरों पर सत्रह हज़ार आठ सौ से अठारह हज़ार की रेंज सप्लाई के तौर पर आपके लिए रहेगी। अब आइए बैंक निफ्टी चालीस हज़ार आठ सौ के आसपास बंद हुए। जो अगला इंपॉर्टेंट सपोर्ट बैंक निफ्टी पर है वो चालीस हज़ार दो सौ से चालीस हज़ार चार सौ की रेंज में है और रुकावट के तौर पर आप इकतालीस हज़ार दो सौ से इकतालीस हज़ार चार सौ की रेंज को लेकर चल सकते हैं। बैंक निफ्टी निफ्टी के मुकाबले में कम कमजोर है, ये आप कह सकते हैं। देखते हैं बैंक निफ्टी रिकवरी लाने में कामयाब होता है सोमवार को या फिर निफ्टी बैंक निफ्टी को भी नीचे खींचता है। लेकिन इन सब का ट्रिगर शुरुआत में मिलेगा ग्लोबल मार्केट से ही, और अगर ग्लोबल मार्केट ने साथ दिया तो रिकवरी, और अदरवाइज कुछ अहम लेवल को तोड़ने के लिए बाजार तैयार हो सकते हैं सोमवार को भी। तो ग्लोबल मार्केट्स पर शुरुआत होगी और उसके बाद हम अपने ट्रिगर्स पर ट्रेड करेंगे अगले हफ्ते भी।